Hello everyone, good morning, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और हम भी ठीक हैं। तो जी दिन है ट्यूसडे का और मेरी जो तबीयत है ना काफ़ी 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 अच्छी हो गई है और जिस तरीके से मेरे हस्बैंड ने मेरा साथ दिया है ना और मेरे बच्चों ने मेरा साथ दिया है, तो इनकी वजह से मैं जो है ना जल्दी से रिकवर हो रही हूँ। तो बस यही है कि थोड़ा सा दवाई वगैरह ना लेते रहनी है, तो चलो कोई बात नहीं, वो सब तो चलता रहता है। लेकिन ये है कि जो मेरी बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब हो रही थी ना, उससे मैं काफ़ी हद तक ठीक हो चुकी हूँ। तो जी बस यहाँ पर जो है मॉर्निंग का मैंने नाश्ता बना दिया है और सभी लोग जा चुके हैं अपने ऑफिस और स्कूल में। तो थोड़ा सा रूटीन मैंने अपना चेंज किया है। अब पहले क्या करती थी मैं, जब ये लोग जाते थे तो मैं सफाई में लग जाती थी, वही जो अपना काम होता है ना घर का वो मैं कर लेती थी। फिर उसके बाद नहा के नाश्ता करती थी, जो कि मुझे ना ग्यारह साढ़े दस, पौने ग्यारह या ग्यारह ही बज जाते, कभी कभी तो सवा ग्यारह भी बज जाते थे मुझे नाश्ता करते हुए। तो अब मैं ना अपना रूटीन चेंज करूँगी और सबसे पहले मैं नहा के ना नाश्ता करूँगी, क्योंकि जो लेडी है ना, हम लोग अपने आप पे ध्यान नहीं देते हैं तो उससे काफ़ी वीकनेस आ जाती है हम लोगों को। तो बस यही है, नाश्ता मैंने किया है और साथ में थोड़ा सा रेस्ट ले लूँगी, क्योंकि आ, पूरी तरह से नहीं है ठीक, लेकिन काफ़ी हद तक मैं ठीक हो चुकी हूँ। तो मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है कि होता ही है ना, जब हम लोग वापस से अपने रूटीन में वापस आते हैं तो एक फ्रेशनेस, एक ताज़गी होती है ना। जैसे कि कभी हम बीमार हैं, फिर उसके बाद हम कभी अच्छा सा फील करते हैं ना, तो अंदर से होता है कि यार चलो मैं ये भी करूँ वो भी करूँ, तो ना एक एक्स्ट्रा जो एक्साइटमेंट होती है ना वो बढ़ जाती है। तो मुझे ना कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप लोगों के साथ ऐसा होता है नहीं होता है। मेरे साथ तो होता है कि अगर तबीयत ख़राब है ठीक होने के बाद ना, तो एक डबल जो है जोश आ जाता है अपने अंदर, और भगवान को thanks करते हैं हम लोग फिर कि चलो हम अच्छे हो गए हैं, क्योंकि वही होता है ना, बीमार शरीर तो बेकार ही है फिर। तो चलो भाई बहुत हो गई बीमारी की बातें, अब कोई बात नहीं करनी है बीमारी की, अब सब कुछ ठीक है। तो बस यहाँ पर जो है मैंने नाश्ता करके रेस्ट किया, रेस्ट करने के बाद जो है किचन को क्लीन करके बर्तन धो लिया है मैंने। तो जी अब आता है क्लीनिंग का नंबर। तो सबसे पहले जो बच्चों ने सामान फैलाए हुए हैं ना, वो सारे के सारे मैं उठा लूँगी और अच्छे से जो है सोफ़ा और टेबल को मैं झाड़ लूँगी। तो इस बीच में फिर दवाई का भी टाइम हो गया और दवाई ना मुझे कंटिन्यू मतलब आ, कम से कम पंद्रह बीस दिन तक लेनी है, तो वो मैं नहीं छोड़ूंगी। और आप लोगों से भी कहूँगी मैं कि लेडीज़ ना अपने ऊपर ध्यान नहीं देती हैं, तो आप लोग भी प्लीज़ कोई भी ना ढिलाई मत बरते अपने ऊपर, क्योंकि हम हैं तो फैमिली है। एक लेडीज़ अगर ठीक है ना तो परिवार भी अच्छे से चलता रहेगा, लेकिन अगर लेडीज़ की लेडी की जो तबीयत है ना वो ख़राब हो जाती है ना, तो पूरा घर डिसबैलेंस हो जाता है।
बेकार हो जाता है। तो जी बस यहाँ पर जो है मैंने दवाई भी ले ली है और सामान जो है वो मैंने सारा समेट दिया था अपने अपने जगह पर और साथ में मैं झाड़ू भी लगा लूँगी। तो जी आज मैंने पोछा भी लगाया है अपने घर में, वो मैंने अभी दिखाया नहीं है क्योंकि ना मैं बैठ बैठ के थोड़ी देर रेस्ट कर रही थी, फिर मैं लगा रही थी। तो काफ़ी दिनों बाद अब घर साफ़ हुआ है तो अच्छा लग रहा है। तो जी बस यहाँ पर जो है ना सब्जियाँ मैं नहीं ला पाई थी, तो हनी के पापा ऑफिस से आते हुए सब्जियाँ लेके आ गए थे, तो वो भी मैं साथ में लगा लूँगी। और हरी सब्जियाँ होती हैं ना, अगर बंधी रह जाती हैं तो ख़राब हो जाती है। तो ये मटर है ना, रात में मैंने नहीं खोली थी ना, तो नीचे से एक दो मटर जो है ना थोड़ी सी गीली गीली सी होने लग गई थी, फिर मैंने इसे खोल के बास्केट में रख दिया है। तो जी यहाँ पर मीहू को लाने का टाइम हो गया है। और ना जब कभी तबीयत ख़राब होती है ना तो थोड़ा सा मेकअप ना ज़रूर करना चाहिए, अपने आप को ना हम अच्छा फील करते हैं। तो मैंने आज काफ़ी दिनों बाद लिपस्टिक लगाई है तो मैं काफ़ी अच्छा फील कर रही हूँ अपने आप को और थोड़ा सा ना फ्रेश लग रहा है फेस, है ना। <laughs> लग रहा है। स्कूल से लेके मैं आ गई हूँ मीहू को और नारियल पानी ना डेली का मेरा बंधा हुआ है, तो साथ में बच्चे भी देखते हैं तो लगता है कि हाँ बच्चों को भी देना चाहिए, क्योंकि अच्छा नहीं लगता अकेले अकेले पीना। तो देखो हम जो होते हैं ना, माँ बाप जो होते हैं, हम लोगों को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है कि हमारा बच्चा ना ले उस चीज़ को और हम अकेले अकेले लें। तो डेली का जो है ना बच्चों का भी नारियल पानी बंध गया है मेरे साथ। हो गया इवनिंग का टाइम और आज है चौदह फरवरी। तो चौदह फरवरी को वैलेंटाइंस डे होता है, ये सभी लोग जानते हैं। और आजकल ना बच्चे भी काफ़ी समझदार हो गए हैं, इनको भी पता चल जाता है। तो ज़्यादा कुछ नहीं पता चलता तो ये तो ज़रूर होता है कि इस दिन घूमने जाते हैं और अच्छी चीज़ें खाते हैं, है ना। तो घूमने तो हम नहीं जा सकते थे क्योंकि ना बच्चों के एग्ज़ाम भी स्टार्ट होने लग गए हैं अब तो, और फाइनल एग्ज़ाम है, बहुत ज़्यादा टफ है, तो उनकी भी तैयारी करनी है, इस वजह से हम बाहर भी नहीं गए। और यहाँ पर ना हनी के पापा ने फ्रेश हो रहे थे उस समय, तो उन्होंने बोला कि तुम लोग पहले खा लो, गरम गरम है। तो ना ये ज़्यादा फास्ट फूड जो है ना पसंद नहीं करते हैं, तो इन्होंने बोला तुम लोग गरम गरम खाओ, मैं बाद में ले लूँगा थोड़ा बहुत। तो यहाँ इनको मैं ज़बरदस्ती कर रही हूँ कि ले लो ले लो, लेकिन भैया इन्होंने थोड़ा सा लिया बस। तो जी बस यहाँ पर जो है मैंने सारा जो है सामान समेट दिया है। और साथ में ना ये जो पॉलीथीन होती है ना, ये मैं ज़रूर संभाल के रखती हूँ क्योंकि काफ़ी सामान जो है ना रखने के काम आ जाती हैं। और पिज़्ज़ा का जो डब्बा है उसे ना मोड़ मोड़ के मैंने छोटा सा बना दिया, जिससे कि डस्टबिन में ना बहुत कम जगह ले वो। और बस साथ में टेबल भी क्लीन कर दूँगी।
साथ में आ गई हूँ किचन में और देखो ये जो था ना खाना पीना जो हुआ काफ़ी हैवी हो गया था, तो मुझे तो खाना नहीं खाना था। तो यहाँ पर जितने भी बर्तन हैं ये मैं साथ में क्लीन कर लूँगी और डिनर बनाने का कोई चक्कर नहीं है क्योंकि हमारा तो पेट भर गया इसी से ही। तो साथ के साथ जो है सारे बर्तन धो लूँगी। और बीच में ना एक बारी मैं पालक लेके आई थी, तबीयत ख़राब थी इस वजह से मैं इसे बना भी नहीं पाई थी। तो <laughs> मैंने क्या किया था, इसे साफ़ करके धो के बॉईल करके ना मैंने फ्रिज में रख दिया था। तो कम से कम तीन चार दिन बाद इसका नंबर आया है। तो यही होता है ना कि अगर इन चीज़ों को ना बॉईल करके रख दो तो टेंशन ख़त्म हो जाती है, ख़राब भी नहीं होगा और जब कभी बनाना हो तो बना लो बस। तो ये मेरी हो रही है मॉर्निंग की तैयारी, क्योंकि मॉर्निंग में मैं बनाने वाली हूँ पालक पनीर। इस बीच ना बच्चों को कुछ ज़्यादा अच्छा खाने को मिला भी नहीं, तो मैंने सोचा चलो बच्चों को पसंद आता है पालक पनीर बना दूँगी। ये ग्राइंड करके ना इसे मैं फ्रिज में रख दूँगी वापस और आएगा इसका कल नंबर मॉर्निंग में, कल सुबह बनाऊँगी। तो वही होता है ना कि हाथों हाथ कुछ काम जो है ना निपट जाए तो सुबह के लिए काफ़ी हल्का हो जाता है। तो साथ में किचन भी क्लीन कर लूँगी और बस हो गई है मेरी मॉर्निंग की भी तैयारी हो गई है आधी, और किचन भी मेरा क्लीन हो गया है। तो जी आज है वैलेंटाइन डे, तो <laughs> इन्होंने मुझे इस तरीके से सरप्राइज़ दे दिया जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा। <laughs> सच में बहुत अच्छा लगा। Happy Valentine's day.
Happy Valentine's Day, Valentine's Day, all of you.
<laughs> हाँ, Happy Valentine's day. और देखो हम लोग ना फ्लावर लेके आए। मैं गई थी अभी शाम को, मीहू का ना आधार कार्ड बनवाने जाना था तो मैं उसे लेके गई थी। तो पता है मैं भी उसी फूल वाले पे गई और शाम को ये भी उसी फूल वाले पे गए, तो हम दोनों ना सेम ही फूल लेके आ गए हैं एक जैसे ना। तो जी आप सबको भी हैप्पी वैलेंटाइंस डे। और जितने भी लोग हैं बाहर घूमने गए होंगे, भाई हम तो नहीं जा पाए हैं घूमने के लिए क्योंकि पता ही है आपको तबीयत ऐसी चल रही है और ऊपर से ना बच्चों के एग्ज़ाम भी स्टार्ट होने वाले हैं, फाइनल एग्ज़ाम आने वाले हैं ना, तो इस वजह से हम बाहर नहीं गए हैं। तो कोई बात नहीं, घर पे ही अच्छा Husband ji ने ना अच्छा सेलिब्रेशन करा दिया है, पिज़्ज़ा ले आए थे तो हमने तो डिनर भी नहीं किया, मुझे तो खाना खाने की ज़रूरत ही नहीं है। आप तो कहोगे इनका कुछ पता नहीं है, इनको ना ये फास्ट फूड वगैरह ज़्यादा पसंद नहीं आते हैं तो ये घर का खाना ही खाएंगे जो भी होगा। और भाई हमारी तो टंकी फुल हो गई है, हमने तो खाना खा लिया तीनों ने, हम तो नहीं खाएंगे। तो बहुत अच्छा लगा, ये देखिए अच्छा लग रहा है ना। तो जी चलिए फिर इसी के साथ ही मैं वीडियो का भी एंड करती हूँ। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो ठीक है, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, love you all,
Like and subscribe.
please don't forget. ठीक है, तो प्लीज़ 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 ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much, bye, good night, happy Valentine's day.
Happy Valentine's Day.
हाँ जी, बाय, गुड नाइट।